हिमाजल पर्टेश के जिला हमिरपुर के सासन गाउं के बाशिंदो ने प्रशासन पर लापरबाही के आरोप चड़े हैं ग्रामिनों का आरोप है कि 16 जून को उनके गाउं की एक लड़की अपने माई के दिल्ली से लोटी है और उसके साथ साथ लोग और साशन पहुंचे हैं जिन में से दो लोग पोस्टी पाए गए हैं हालांकि अभी 6 लोग गाउं में मुझूद हैं और बिना रोक टोक गाउं म बहीं चाशन गाउं के बाशिंदो अरुन कुमार कृष्णाशर्मा सरोज ने प्रशासन से घुछार लगाते हुए कहा कि इन लोगों को जल्द से जल गाउं से निकाल कर अन्य स्थानों पर कुरेंटीन किया जाएं ग्रामिनों ने बताया कि इस महिला के सिसुराल नादो लोग आये थे वो दिल्ली से आये और जो उनका पास था वो गजी अबाद का था तो लोगों ने सभी गाम बालों ने और जेक्शन किया था 14 तरीकों की कि इनको यहां नहीं रखा जाए जहां इनकी पंचाईत है बटेडा यह पनसाई बहां उनको रखा जाए और इस गाम के हमये तो उस दिन तो कोई फ्रसाथवाला नहीं आया मैंने बात फोन कि ay को कि Codea DC को फीटो में इंपर जाये अकुछ आई बहां पी रखा जाए यह किसी होटल में रखा जाए ताकि हमारा गाम सेव रह सकतिक क्योंकि दिल्ली के जतने बी पॉजिटिव निकल रहे हैं तो गाम बालों ने इन बहुत ब्रोध गया पर परसासन नहीं कि नहीं सुनी जब इनकी आज रपोर्टें आई दो दिन पहले तो दो पॉजिटिव आए और छे की अभी बताने रहे हैं तो काल भी बहुत कोशिस की परसुमी की तो यहां पुलिस को रखना चाहिए क्योंकि हमारी पंचाहित बिल्कुल सेफ़ती करोना के मामले में और यह जो बार से लोग आए इनोंने दैसत बला दी गाम के लोगों में दैसत फैल गई यह पहले तो सरकार बोलते थे कि बचाब करो जब लोग सड़कों पर डिकलते थे उनको पीटते थ पीटते थे अपनी सिप्टी अब हमारे गौण में और हमारी पंचाहित में बार के लोगों को लाकर यहां पर क्रोना पॉजिटिव निकले तो दैसत हो नहीं है अब प्रसाथ्चन क्यों नहीं यह सकत कारवाई कर रहा है पहले तो इनना मार पीट की पुलिस बारन लोगों पीटा बार अब बार से लोग लागे हमारी पिंचाहित में रख दिया और हमारी पिंचाहित का मौल खराग कर दिया है उनको भी यहां से उठाए जाए और इनको इंसीचूट किया जाए जहां इननना इंसीचूट सेंटर खोली हैं बहाँ पर रखे जाए मैरे मतलग 14 तरी आप इनका बेटी है और आप तो अनपड़ लोग हैं आपको इन कनोनों का पता नहीं कि क्या होता है कनोना हमें पता है एस्डियम साव ने बोले कि अगर इनका पॉस्टिटिव रपोर्ट आती है तो हम इनको यह से ले जाएंगे उठाके जब इनकी पॉस्टिव रपोर्ट हम इनकी बाहर ने करणा है और जो इनकी संपर्क में क्यूंकि वो मतलु इनकी घार भी जा रहे हैं खाना भी दे रहे हैं पानी बदे रहे हैं वहां से बास में गार एंगवव तो उनको मतलब ये करना चाहिए अंदर इनको मतलब कर दो उनका या तो उनको भी सेंपल लिये जाए जो मर्जी करो जैसे मर्जी में लेकन इनको उठा करो और जो इनके संबर्क में उनको बंद करो उनको घूमना नहीं चाहिए उनको खुले आम क्योंकि हमारे गर में चोटे कि उसका हमने किया करना यागए जब आमने परस्टिवा तो उनको बिलाया सभको लेकर कोई नहीं आया पर पोल्स भाले सभी ते लेकर कोई नहीं आया यहाई यह पर बोलता कि हम नहीं जाएंगे और अब इन्हों जो है तो मतलब कल से लेटर निकाला हुआ है कि गौओं को सील कर रहे हैं तो जब एस्टियम साभ आय तो नहीं हमारे साथ बाइदा कि हम गौओं को सील नहीं करेंगे अगर पुश्टिव बाते इनको ले जाएंगे मोट्रा के यहां से अब इनने कल लेटर निकाल दिये कि मत जब आज शबरें सब्था पुश्याट मेंजा उनकों कि अभी दृभव बाहर नी जा सकता यहां से अगाडिं का यह सरकारीय में बढ दिये το और ये बना दिये रहने दिएmaru नहीं लिकन गौओं के जबर थे पता होता है कि गौओं के बीक में तो नहीं चाहिए है तो यह स्कूल भी खाली करबार खाए नहीं तो बहां क्यों नहीं रखा है रॉयल होटल में इनके मुंतलब कंटाइक रहे हैं पहले तो इननों बोले कि इसमें रखेंगे हम इनको सरोजी क्या समस्या है आपके गाउंस समस्या है जो इनके संपर्क में आ रहे है ना उनको बिल्कुल हम हेड़ पंप से पानी निभर सकते हैं, हमारी पानी किस मस्या आ गई है, हमारी बार निकलने किस मस्या आ गई है, हम कहीं जा रहे हैं, हम चाहते हैं कि इनको बंद कर दिये जाए और इनको यहां से ले जाए यहां से. बहें हमिरपुर SDM चिरंजिलाल चौहान ने कहा कि शाषन गाउं में प्रशाषन द्वरा पूरी एतियात बरती जा रही है जो लोग यूपी से शाषन पहुंचे हैं उनको सरकारी निर्देशों के अमसार प्रशाषन ने हॉम कॉरिंटीन किया है लेकिन जब प्रशाषन द्वरा इन लोगों के सेंपल परे गए तो दो लोगों की रिपोर्ट पोजिटिव निकली है जिन्हें कोबिट केर सेंटर में भेजिया है तथा अन्नी 6 लोगों की प्रात्मिक रिपोर्ट नेगिटिव आई है और इसके बाद जल्द ही स्वास्ते व्याक दोरा इन लोगों की द्वित्ती सेंपलिंग भरी जाएगी इसमें सेंपलिंग की घए थो दो लोग पोस्टिव आ गया है और बाकी लोग रुझ है वो एक तो दोनों लोगों हमने की शिप्ट कर दिया है आपके NIT में DCC में उनको कुछ लोग जो बचे हुए है उनका छटे दिन फिर से सेंपलिंग रिपि जाएगी और उहां पर प्रशाशन ने पूरी पूरी ता जो भी गाईडाइन के साफ़ से महां पर सैनिटाइजिन की जा रही है और लोगों को हां पर हेल्टीम को दिपूट किया है